हाय फ्रेंड, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाई हूँ जो आपके रोज़ के ब्रेकफास्ट को बहुत ही आसान बना देगी। एक बार आपने अगर बना लिया तो इससे आप चार से पाँच रेसिपीज़ बना सकते हो। तो ज़्यादा बातें न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर थोड़ा भी आपको पसंद आता है तो लाइक, शेयर एंड Subscribe करना ना भूलिए। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। जो मैं अब आपको शेयर करने वाली हूँ ये वाला प्रोसेस आपको रात को ही करना है। यहाँ पे मैंने उड़द की दाल और चावल को रात को ही भिगो दिया था। ये वाले ग्लास से मैंने लिया था। आप किसी ग्लास से या किसी कप से सारा मेज़रमेंट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे दो ग्लास के करीब चावल को लिया था इसी ग्लास से, और इसी से मैंने आधा कप उड़द की दाल लिया था। इसे अच्छे से धोने के बाद आपको रख देना है ओवरनाइट के लिए। आप इसी तरह से क्वांटिटी आप ले सकते हो। इसे आप रख दीजिए ओवरनाइट के लिए ढककर। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग को मैं बताती हूँ इसे क्या करना है। तो चलिए नेक्स्ट मॉर्निंग यहाँ पे हो चुकी है। यहाँ पे मैंने पोहा लिया है, उसी ग्लास से मैंने एक ग्लास पोहा लिया है जिसे मैंने भिगो दिया है। इसे सिर्फ आपको पाँच से सात मिनट के लिए ही भिगोना है। तो चलिए इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। एक मैंने मिक्सर का जार ले लिया है, उसमें मैं ऐड करूँगी यहाँ पे भिगोए हुए चावल और दाल। यहाँ पर इसे मैं ऐड कर दूँगी ग्राइंडर में। ये देखिए फ्रेंड, ऐसे ही आपको ऐड कर देना है। और आपको उसी में ऐड करना है जो मैंने भिगोया था पोहा। इससे क्या होगा, आप जो भी बनाएंगे, इडली बनाएंगे, अप्पम बनाएंगे, इसे बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो चलिए इसे मैं ग्राइंड कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है बैटर को। ऐसे ही आपको ग्राइंड करना है। अगर आपने ज़्यादा बैटर बनाया है तो इसे थोड़ा सा थिक ग्राइंड करके आप रख सकते हो एयर टाइट कंटेनर में भरकर। बिल्कुल भी आठ दिन तक ख़राब नहीं होगा ये आपका बैटर। जब आपका मन करे तब आप बना के खा सकते हो idli, Dosa और यहाँ पे अप्पे और अप्पम। चलिए मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ एक बाउल में। आपका बैटर यहाँ पे रेडी हो चुका है। और ये बैटर से आप तुरंत आप बना सकते हो Dosa, अप्पम, अप्पे तुरंत बना सकते हो। बिल्कुल भी इसे ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है आपको, बहुत ही इंस्टेंट ये है। ये रात को सिर्फ आपने भिगो दिया दाल और चावल और नेक्स्ट मॉर्निंग आप बना सकते हो इसे। जितना आपको बनाना है उसके हिसाब से आप पानी को ऐड कर सकते हो। अगर आपको बैटर को रखना है तो उसे अच्छे से आप एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हो। बिल्कुल भी पानी का उसमें यूज़ ना कीजिए।
जब भी आप अप्पे इडली वगैरह बनाए तो इसमें थोड़ा सा खाने वाला सोडा ऐड कर दीजिए। उससे क्या होगा, बहुत ही अच्छे और बहुत ही फूले फूले हमारे अप्पे इडली आपको जो भी चाहिए बन जाएंगे। बहुत ही आसान तरीके से बैटर आप बना सकते हो घर में और इसे स्टोर करके रख सकते हो। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे ऐसे ही अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आया तो please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए।